हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N Note one Android mobile phone में आप lock screen notification setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और इनेबल करने के बाद जो है आपके फ़ोन में क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या चेंजेस आएंगे, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर डिस्प्ले का ये ऑप्शन मिल जाएगा। डिस्प्ले पे आपको इसे सेलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको डिस्प्ले के इस पेज में नीचे आना है। यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाएगा, लॉक स्क्रीन डिस्प्ले, इस पर आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन का, ठीक है, इस पर आपको लॉक स्क्रीन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको ये तीन ऑप्शन नज़र आते हैं इस छोटे से पेज में। तो यहाँ पर आपका जो है don't show notification at all पे यहाँ पे सिलेक्ट होगा पहले से। तो आपको करना क्या है, इसे पहले ऑप्शन पे सिलेक्ट कर देना है, शो ऑल नोटिफिकेशन कंटेंट, इस पर आपको सिलेक्ट कर देना है। अब आप देख सकते हैं हमारा लॉक स्क्रीन के ठीक नीचे लिखा हुआ आ रहा है शो ऑल नोटिफिकेशन कंटेंट। अब ये सेटिंग जो है इनेबल हो चुकी है हमारी लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन की। अब ये सेटिंग इनेबल होने के बाद काम किस तरीके से करती है मैं आपको बताता हूँ। जब भी हमारा mobile phone lock screen mode पर होगा तो ये देखिए हमारा जो है लॉक स्क्रीन मोड पर हमारा फ़ोन है, ये आ, मेरा फ़ोन जो है लॉक स्क्रीन मोड पर है। अब ये जो जिस तरीके से नोटिफिकेशन आ रहा है, ठीक है, किसी भी ऐप से रिलेटेड या फिर किसी भी ऐप से रिलेटेड जो है नोटिफिकेशन आएगा वो मेरे इस लॉक स्क्रीन पे नज़र आएगा, चाहे व्हाट्सएप से आए, चाहे फेसबुक से आए, चाहे इंस्टाग्राम से आए, चाहे किसी भी ऐप से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन आएगा वो मुझे इस लॉक स्क्रीन पे नज़र आएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Micromax I N Note one Android mobile phone में। तो दोस्तों ये सेटिंग को आप जो है इनेबल करके आप इस सेटिंग को यूज़ कर सकते हैं।